नमस्कार दोस्तों, मैं अजय कुमार, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपके लिए हाई पावर मोटर लेके आया हूँ, बहत्तर वोल्ट पाँच किलोवाट। तो इसका एक एक आइटम मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले ये वायरिंग है, लगभग एक से सवा मीटर हैवी क्वालिटी वायरिंग दी गई है। उसके बाद इग्निशन की, कंट्रोलर को ऑन ऑफ करने के लिए। इस किट से रिलेटेड जो भी आपकी इंक्वायरी होगी मैं वीडियो में दे दूंगा। ये D C to D C converter है, बहत्तर वोल्ट को बारह वोल्ट में कन्वर्ट करेगा। बारह वोल्ट बीस एम्पियर यानी कि बीस एम्पियर, जिससे कि गाड़ी के हॉर्न, लाइट, इंडिकेटर वगैरह काम करेंगे। ये फ्यूज दिया गया है। ये चार्जिंग सॉकेट है, चार्जिंग सॉकेट ओनली चार्जिंग के लिए। अगर आप ये किट लेना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। ये किट मैं आपको सप्लाई कर दूंगा ऑल ओवर इंडिया में, जहां भी आप बोलेंगे। इसे आप छोटी से छोटी गाड़ी में भी लगा सकते हैं, जैसे Alto, Nano, WagonR, Maruti eight hundred. ये पेडल थ्रोटल दिया गया है। वायरिंग जो लेंथ है वो तीन मीटर के आसपास है। छोटी गाड़ियां जैसे अल्टो, मारुति एट हंड्रेड, वैगनार, ये सब गाड़ियों में जो आपको स्पीड मिलेगी इस मोटर से वो approx seventy two seventy five मिलेगी। हाँ जी, सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव। ये हमारा मेन कंट्रोलर है। कंट्रोलर की लेंथ जो है वो लगभग अड़तीस सेंटीमीटर है और चौड़ाई जो है वो लगभग पच्चीस सेंटीमीटर। ब्रांड दत्ताई, ये इसका फ्यूज़ दिया गया है, दो सौ एम्पियर का फ्यूज़ है। और इस तरफ बैटरी पॉजिटिव है, बी पॉजिटिव जहाँ लिखा है वहीं आपको बी पॉजिटिव कनेक्ट करना है। ओरिजिनल दताई। ये कंट्रोलर रीजनरेटिव ब्रेकिंग एनेबल्ड है। इस तरफ वायरिंग दी गई है। जैसे ही आप ब्रेक अप्लाई करते हैं तो ये एनर्जी को रिस्टोर करता है और आपकी बैटरी को चार्ज करता है। इस तरफ इसकी वायरिंग है। जो जो वायरिंग हमारे काम की है मैं उस सब पे इंडिकेट कर दूंगा। ये इग्निशन का है, ये मोटर और कंट्रोलर वाटर रेजिस्टेंट हैं, मतलब बारिश वगैरह में काम करेंगे, लेकिन ये तो आप बोनेट के अंदर ही लगाएंगे गाड़ी में, तो वहाँ तो पानी जाने का मतलब ही नहीं है, और बोनेट खोल के तो कोई चलाता नहीं है। वैसे भी आप पानी से बचा के रखिएगा तो ये अच्छा है। इस तरफ एयर कूलिंग के लिए दिया गया है और ये माउंटिंग के लिए। इस तरफ कुछ डिटेल है। Seventy two volt five kilowatt, ये सिक्सटी वोल्ट में भी काम करता है, लेकिन आप सेवेंटी टू वोल्ट में चलाइएगा, उससे आपको टॉर्क और स्पीड ज़्यादा मिलेगी। अब करते हैं थोड़ी बड़ी गाड़ियों के बात, जिसका वज़न दो टन तक हो, यानी कि बीस क्विंटल, अठारह क्विंटल से बीस क्विंटल, उसमें भी आप इसे लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसमें जो आपको स्पीड मिलेगी वो लगभग पचास से पचपन के आसपास मिलेगी। और मैक्सिमम लोडिंग कैपेसिटी जो है इसकी थ्री टन है, two point five ton to three ton. ये आगे के लिए कपलर और ये कंट्रोलर पर लगते हैं। जैसे आप वायरिंग लगाएंगे इसको ऊपर से लगा दीजिएगा ताकि धूल मिट्टी वगैरह ना लगे। इस कंट्रोलर में बिग मॉसफेट दिए गए हैं। हाई पावर मोटर कंट्रोलर जो भी होते हैं उनमें बड़े मॉसफेट लगाए जाते हैं, तो वो ज़रूरी होता है। ये हमारी ओरिजिनल मोटर है दत्ताई की, seventy two volt five kilowatt. कुछ लोगों का सवाल होता है कि एसी काम करेगी कि नहीं, तो एसी काम कर सकती है, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन उसके लिए थोड़ी ही प्रोसेस लंबी है। उसकी डिटेल मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। काम तो कर जाएगी, ऐसी बात नहीं कि काम नहीं करेगी, लेकिन उसमें थोड़ा पावर लॉस ज़्यादा होता है। ये मोटर है हमारी, इसकी पीक पावर जो है वो टेन किलोवाट है, continuous five kilowatt, copper winding में है। और आर पी एम जो है forty five hundred to forty seven hundred. Loading capacity मैंने आपको बताई दी, two point five ton to three ton total, ये टोटल बताया है। ग्रॉस वेट, स्पीड छोटी गाड़ियों में सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव और बड़ी गाड़ियों में अप्रोक्स फिफ्टी फाइव, थोड़ी बहुत ऊपर नीचे भी हो सकती है ये कनेक्शन के लिए। ये आपको इंजन को हटा के डायरेक्ट गियर बॉक्स में लगा देना है, सिर्फ इंजन हटेगा, गियर बॉक्स और क्लच प्लेट यूं की यूं रहेगी, उसको आप नहीं हटाएंगे। अगर आप ये किट खरीदने के इच्छुक हैं तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, मैं आपको सप्लाई कर दूंगा, आप जहां भी बोलेंगे।
एक और कमाल की बात मैं आपको बताऊं, रीजनरेटिव का ये फ़ायदा है, मान लीजिए आपकी बैटरी लो हो गई, बिल्कुल आपकी गाड़ी बंद हो गई और आप उसे टो करके ले जाना चाहते हैं, तो उस टाइम ये चार्ज की जा सकती है। जैसे ही आप टो करें उस टाइम रीजनरेटिव ब्रेकिंग आप अप्लाई कर दीजिए और अपनी गाड़ी को फर्स्ट गियर में ले लीजिए। फर्स्ट गियर में तो जैसे ही आपकी गाड़ी चलेगी वैसे ही आपकी बैटरी चार्ज होने लग जाएगी। हाँ जी, चार्ज होने लग जाएगी। जो गोलाई है सिक्सटी सिक्स सेंटीमीटर, गोलाई सिक्सटी सिक्स सेंटीमीटर, लेंथ जो है वो भी दिखा देते हैं आपको, थर्टी वन सेंटीमीटर लगभग थर्टी वन। तो आप अपनी बैटरी को उस तरह भी चार्ज कर सकते हैं। इसके साथ ये पूरा किट आता है जो आप देख रहे हैं। कंट्रोलर का वेट फाइव पॉइंट नाइन एट, तो देख सकते हैं कितना हैवी कंट्रोलर है। बॉडी जो है पूरी मेटल की है। इसके साथ बैटरी और चार्जर इंक्लूड नहीं है, मैं पहले ही क्लियर कर दूं। चार्जर जो है बैटरी पे ही डिपेंड करता है, इसलिए मैं चार्जर इंक्लूड नहीं कर रहा। ये मोटर का वेट देख लीजिए जी, twenty point three seven six K G, बहुत ही हैवी मोटर है और प्योर कॉपर वाइंडिंग में है। इस तरफ साफ्ट है इसकी, तो ये तो घूम नहीं पा रही, मैंने तो खूब जोर लगा लिया, नहीं घूमी मेरे से। तो मैग्नेट काफ़ी पावरफुल दिए गए हैं, आप छोटी गाड़ियों में भी लगा सकते हैं और बड़ी गाड़ियों में भी लगा सकते हैं। बैटरी डिटेल मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। फिर भी अगर आपका कोई सवाल रह जाता है तो आप हमें पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब आपको ज़रूर दूंगा। लेकिन उससे पहले आप वीडियो को पूरा अच्छे से देख लें और डिस्क्रिप्शन भी अच्छे से चेक कर लें, ताकि आपको सवाल पूछने की ज़रूरत ही ना पड़े। लगभग सभी सवालों का जवाब आपको मिल ही जाएगा। मोटर कंट्रोलर वाटर रेजिस्टेंट है, मैंने आपको पहले ही बता दिया। ये कंट्रोलर कन्वर्टर जो आपको वो साथ में फ्री मिल रहा है। तो thanks for watching this video.